नमस्कार, आज इस Video में हम class 9 की कविता bachche kam par ja rahe hain के बारे में पढ़ेंगे। ये कविता अत्यंत ही मनोरम और यहाँ पे जो बात की जा रही है वो चाइल्ड लेबर की बात की जा रही है, बाल मजदूरी की। और इस टॉपिक को, इस विषय को आधार बनाया राजेश जोशी जी ने, जो स्वयं ही एक प्रसिद्ध कवि रह चुके हैं, जिन जन्म जो था 1946 में मध्य प्रदेश में हुआ था। राजेश जोशी द्वारा रचित काव्य कृतियाँ निम्नलिखित हैं। एक दिन बोलेंगे पेड़, मिट्टी का चेहरा, नेपथ्य में हंसी, दो पंक्तियों के बीच। दो पंक्तियों के बीच पर उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। साथ ही साथ राजेश जोशी सामाजिक सरोकारों के रचनाकार हैं। उन्हें निराशा में भी आशा की प्रबल संभावना दिखाई देती है। जोशी जी की जो भाषा है वो बहुत ही सरल, सहज और अकृत्रिम है। अकृत्रिम यानी बनावटी बिल्कुल भी नहीं है। वह गद्य को पद्य बनाने की कला में भी कुशल है। और ये जो कविता है वो यही कविता है कि बच्चे काम पर जा रहे हैं और इसमें सामाजिक बोध की ओर इशारा किया गया है। इसमें बाल मजदूरी की विवशता पर चिंता प्रकट की गई है। इसमें बताया गया है कि इतनी गहरी पीड़ा है कि बच्चों को खेलने कूदने तक नहीं दिया जाता है। कभी प्रश्न पूछता है कि बच्चों की गेंदें, बच्चों की पुस्तकें, खिलौने कहाँ हैं, बच्चे खेलते कूदते क्यों नहीं हैं। कवि को लगता है कि अगर बच्चों के जीवन में निश्चिंत खेल कूद ही नहीं है तो फिर यह जीवन जीने योग्य नहीं है। कि अगर बच्चों से ही उनका बचपन छीन लिया जाएगा तो वो करेंगे क्या। तो ये कविता कुछ इस प्रकार है। आगे हम कविता की ओर बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए हम कविता की ओर बढ़ते हैं। पहला पद है, कोहरे से ढकी सड़क पर बच्चे काम पर जा रहे हैं। सुबह सुबह बच्चे काम पर जा रहे हैं। हमारे समय की सबसे भयानक पंक्ति है ये है। भयानक है, इसे विवरण की तरह लिखा जाना चाहिए। लिखा जाना चाहिए इसे सवाल की तरह। काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे। यहाँ पे जो कवि हैं वो यही कहना चाह रहे हैं कि सुबह का समय है, सड़कों पर कोहरा यानी फॉग छाया हुआ है बहुत ज़्यादा, सर्दी का समय है और ऐसी ठंड में भी कुछ विवश बच्चे, विवश यानी जो लाचार हैं, परेशान हैं, उन्हें रोज़ी रोटी कमाने के लिए काम पर जाना पड़ रहा है। जबकि ऐसी ठंड में तो होना यह चाहिए था कि वो बच्चे ठंड से बचने के लिए घरों के अंदर ही खेलते कूदते। बच्चे काम पर जा रहे हैं, हमारे समय की सबसे भयानक पंक्ति है ये। और आगे चल के कवि कह रहे हैं कि हमारे समय की सबसे भयानक परेशानी है ये कि छोटे-छोटे बच्चों को अपने घर को चलाने के लिए काम करना पड़ रहा है। ये भयानक है, इसे विवरण की तरह लिखा जाना चाहिए। लिखा जाना चाहिए इसे सवाल की तरह कि ऐसी क्या मजबूरी है कि इतनी भयानक स्थिति है और छोटे-छोटे बच्चों को ऐसी कड़कड़ाती ठंड में काम पर जाना पड़ रहा है। ये कोई विवरण की बात नहीं है कि बस किसी को एक्सप्लेन किया, एक आर्टिकल लिखा और लोगों ने पढ़ा और बस ख़त्म, वहीं पे बात ख़त्म हो गई, टाल दी गई। ये ग्लानि की बात है, ये विचार करने की बात है। इसे तो एक प्रश्न की तरह उठाना चाहिए ताकि लोगों के अंदर का क्रोध जागृत हो कि हमारे इस समाज के छोटे छोटे बच्चे जिनको पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए, खेल कूद करना चाहिए, ये इतनी ठंड में काम क्यों कर रहे हैं? इन्हें जब खेलने कूदने की चिंता होनी चाहिए, अपने खिलौनों की चिंता होनी चाहिए, ऐसे में इनको आखिर क्या परेशानी है जिसकी वजह से ये खेल कूद की दुनिया से दूर रहकर पेट पालने की चिंता में लीन है। तो पहले पद में यह कहा गया। दूसरा पद कुछ इस प्रकार है। क्या अंतरिक्ष में गिर गई हैं सारी गेंदें? क्या दीमकों ने खा लिया है सारी रंग बिरंगी किताबों को? क्या काले पहाड़ के नीचे दब गए हैं सारे खिलौने? क्या किसी भूकंप में ढह गई हैं सारे मदरसों की इमारतें? क्या सारे मैदान, सारे बगीचे और घरों के आंगन खत्म हो गए हैं एकाएक? यानी इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ये कहना चाह रहे हैं कि ऐसी क्या मजदूरी है कि बच्चों को बाल मजदूरी करनी पड़ रही है ऐसी धुंध में, ऐसी ठंड में, कि इन सिचुएशन को देखते हुए, इस पर, इस परिस्थिति को देखते हुए कवि प्रश्न करता है, ये बच्चे काम पर क्यों जा रहे हैं? क्या इनके खेलने के लिए गेंदें अब नहीं रही है? क्या ये सारी की सारी गेंदें जो है अंतरिक्ष में गिर गई हैं? कि आकाश में गिर गई है? क्या इनके लिए रंगीन किताबें नष्ट हो गई है? क्या उन्हें दीमकें खा गई है? क्या इनके लिए खिलौने समाप्त हो गए हैं? वे किस काले पहाड़ के नीचे दबकर नष्ट हो गए हैं? क्या इनके लिए विद्यालय नहीं रहे? मदरसों के शब्द का प्रयोग हुआ है विद्यालयों के लिए, जिसमें मुस्लिम शिक्षा के अंतर्गत मदरसों को विद्यालय कहा जाता है। क्या विद्यालय किसी भूचाल की चपेट में आकर नष्ट हो गए हैं? कि विद्यालय खत्म हो गए हैं, टॉयज़ खत्म हो गए हैं, किताबें नष्ट हो गई हैं, कि ये खेलने की बजाय, पढ़ाई करने की बजाय इनको काम करना पड़ता है? कि खेलने के लिए खुले मैदान होने चाहिए, बाग बगीचे होने चाहिए, घरों के खुले आंगन होने चाहिए। ये सब के सब कहाँ गए, कहाँ नष्ट हो गए कि इन बच्चों के पास ऐसा कोई भी सोर्स नहीं है जो उनके पास होना चाहिए और जिसकी वजह से इनको काम पर जाना पड़ रहा है। अगली पंक्तियों में कवि कुछ इस प्रकार कहते हैं कि तो फिर बचा ही क्या है इस दुनिया में, और इस दुनिया में बच्चों के लिए बचा ही क्या है? जब उन्हें सारे रिसोर्सेज होते हुए भी उनको काम करना पड़ रहा है तो फिर बचा ही क्या है? कितना भयानक होता अगर ऐसा होता, और अगर ऐसा हो जाता कि उनके सारे खिलौने, किताबें, स्कूल सब नष्ट हो जाते तो कितनी भयानक होता। पर इससे भी ज़्यादा भयानक है कि ये सारी चीज़ें जैसी की तैसी मौजूद हैं, वो अभी भी एग्जिस्ट करती हैं इस दुनिया में। खिलौने हैं, किताबें हैं, विद्यालय हैं, बगीचे हैं, बाग हैं, सब कुछ है बच्चों के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी ये बच्चे जो हैं इन चीज़ों का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं और उन्हें अपने घर का और अपना भरण पोषण करने के लिए, अपनी दिनचर्या को चलाने के लिए छोटे छोटे बच्चों को काम करना पड़ रहा है।
कि ये दुनिया में चीज़ें ख़त्म हो जाती इतना ज़्यादा भयानक या भयावह स्थिति नहीं होती, उससे ज़्यादा भयावह है कि ये चीज़ें होते हुए भी बच्चों को काम करना पड़ रहा है और समाज के लोगों को ये मालूम है और धड़ल्ले से उनकी आंखों के सामने काम हो रहा है। पर दुनिया की हज़ारों सड़कों से गुजरते हुए बच्चे, बहुत छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं और ये सिर्फ किसी एक जगह पर नहीं हो रहा, किसी एक राज्य में नहीं हो रहा, किसी एक देश में नहीं हो रहा, ये सब जगह काम हो रहा है, ये सब जगह काम हो रहा है और सबको मालूम है। और कई लोगों के तो घर में भी छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं, यानी सबको सब कुछ मालूम है, फिर भी कोई इनके लिए कुछ नहीं कर रहा और ना ही कोई इनके लिए कुछ करना चाहता। तो ये कविता कुछ इस प्रकार थी। आशा है आपको कविता बहुत अच्छे से समझ आई होगी। उसके बाद भी अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत या परेशानी हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। साथ ही साथ इस कविता के प्रश्न उत्तर आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में नीचे मिल जाएंगे। उसके बाद भी अगर आपको कोई परेशानी हो तो आप मुझे बताइएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।